नमस्कार, मेरा नाम रचना राजस्थानी है और सबसे पहले तो यूनी अलफाज के मंच का मैं बहुत धन्यवाद कहना चाहूंगी कि आपने मुझे दुबारा आमंत्रित किया और मैं अपने सभी दर्शकों का बहुत शुक्रिया आदा करना चाहूंगी कि आपने मेरी पिछली कविता को इतना प्यार दिया और करीब 3 मिलियन व्यूज कम्प्लीट होने वाले हैं उसी सिलसिले को आगे बढ़ाऊंगी आज लेकिन उससे पहले कुछ बाते मैं कहना चाहूंगी पहली चीज यह कि मेरी कविता को किसी भी तरह से लड़कों और लड़कियों के आपस में तुलना के रूप में ना ले कि लड़कों के लिए बहुत मुश्किल होता है और उन्हें हमारे साथ की और सब की सरहाना की जर्वत होती है जी तो मैं शुरू करती हूँ और एक और बात कहना चाहूंगी कि ये कुछ विशे मैंने यहां पे रखे हैं तो जो पहला विशे है वो उन चंद लड़कियों के लिए है जो अपने लड़की होने का फाइदा उठाना वखू भी जानती है और चंद रुपियों के लिए या लाइम लाइट में आने के लिए वो किसी भी हद तक जाने में नहीं कतराती हूँ तो मैं शुरू करती हूँ रुंदला गला बहते आंसू फटा दुपटा बिखरे बाल एक स्त्री ने अबला बन देखो कैसा बिछाया जाल खुद ने खुद को जख्मी किया और विडियो बना कर किया बवाल निर्दोश है तू पर लड़का है तो उठेंगे तेरी नियत पर सवाल कि निर्दोश है तू पर लड़का है तो उठेंगे तेरी नियत पर सवाल जिन पापी लड़कों से कल तक तू अपनी बहन बेटी को बचाता था आज उन्ही बहन बेटी की नजर में तू भी पापी कहलाएगा सब थूतू करेंगे तुझपर तू किस किस को सच बताएगा सब फूथू करेंगे तुझ पर तु किस किस को सच बताएगा तेरा भूत भविश्य वर्तमान सब मिट्टी में मिल जाएगा सब गुनाह साबित करते हैं तु बेगुनाही साबित क्या कर पाएगा कर भी दी तो खोई इज़त क्या फिर से हासिल कर पाएगा तु बिना किसी अपराद के अपराधी सा सहम कर तो देख तु एक बार लड़का बन कर तो देख अगला जो विशे है वो उन लड़कों के लिए है जो स्वेच्छा से एक ऐसी राह चुनते हैं जहां उन्हें पता है कि हर कदम पर मौत से सामना हो सकता है फिर भी वो राह चुनने से नहीं घबराते हैं तो आगे बढ़ती हूं कि सब देश की बातें करते हैं ये देश की खातिर मरते हैं सब देश की बातें करते हैं ये देश की खातिर मरते हैं लू के थपेडे सहते हैं बर फीले तूफानों में रहते हैं सीमा की रखवाली करते हैं 24 घंटे निगरानी करते हैं पर किसी जुबा पर इनका नाम नहीं ये बस गुमनामी सहते हैं किसी मा की रखवाली करते हैं 24 घंटे निगरानी करते हैं पर किसी जुमा पर इनका नाम नहीं ये बस गुमनामी सहते हैं योध्धा बनकर जाते हैं शहीद बनकर आते हैं योध्धा बनकर जाते हैं शहीद बनकर आते हैं बीवी, बच्चे, माता, पिता सब पीछे कहीं रह जाते हैं सीने में वतन की आग लिए, दिल में अपनों की याद लिए लहराते तिरंगे का सपना बच्पन से देखा करते हैं सब चका चौंद से दूर कहीं कैसे विराने में रहते हैं जहां इसको सबको पैसे कमाना है अपना घर संसार बसाना है वहां बिना किसी दबाव के तू स्वेम के सादर भाव से एक सैनिक का जीवन चुनकर तो देख तू एक बार लड़का बनकर तो देख झाल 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 झाल